Hey guys, welcome back to another new video. मैं हूं Professor Tech एंड भाई बहुत दिनों के बाद आज ये वीडियो हम अपलोड कर रहे हैं एंड ये सिर्फ आप लोगों के लिए है जो मेरे Subscribers हैं, जो नए Subscribers बनेंगे उन सब के लिए है। And this relates to one of the major issues जो computer के सामने बैठने पे आते हैं, वो <clears throat> है सर दर्द। जी हाँ, बहुत बार जब आप बहुत देर तक किसी भी computer स्क्रीन के सामने बैठते हैं तो ऐसा होता है कि आँखों पे स्ट्रेन ज़्यादा पड़ता है because of blue light. And अगर आपने कोई blue light फिल्टर या उस टाइप का नहीं यूज़ किया है then there is a thing जहाँ पे आपको जो सर है वो बहुत ज़्यादा दर्द करने लगेगा। ये मेरे साथ पहले होता था जब तक मैंने कि blue फिल्टर वाले glasses जो कि लोकल शॉप में 500 रुपये में मिल जाते हैं वो तब तक नहीं लिए थे। हाउएवर उन glasses के साथ एक हमेशा से इशू था कि सन glasses यार एक सरदर्दी हो जाती है। तो इसी के लिए lenskart पे ये मुझे lenskart एयर का एक frame मिला जिसके अंदर जैसे कि मैं जैसे ही इसको खोलूँगा तब आप बड़ा सरप्राइज़ हो जाएंगे। एंड सरप्राइज़ होने का रीज़न ये है कि as you can see this is a sun glass because इसके अंदर ऊपर जो एक कलर है वो डार्क है। हाउएवर इसमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एंड बहुत ही ख़ास चीज़ है, वो ये है कि जैसे ही मैं आपके सामने से इसका जो ऊपर का जो लेयर है वो जैसे ही मैं हटाता हूँ तो देखिए आपको ये दिखेगा एक नॉर्मल ग्लास की तरह। And this is the thing, ये एक रीज़न है जो मुझे लगा कि मेरे sun glass and power glass वाले प्रॉब्लम को बहुत अच्छे से रिजॉल्व कर सकता है। एज you can see जो क्वालिटी है lenskart एयर के जितने भी फ्रेम्स हैं वो बहुत ही अच्छी है। एंड यही चीज़ सोच के मैंने ये जो चश्मा है ये ऑर्डर किया था because computer के सामने ज़्यादा देर बैठने से सरदर्द मेरे को हमेशा से प्रॉब्लम रहा है इस चीज़ का। एंड अगर आप में से भी लोग जो है इस प्रॉब्लम से पीड़ित हैं तो काइंडली ये वाले जो चश्मे हैं, अगर ये नहीं तो लोकल शॉप से जाके ख़रीद लो, जो 500-600 रुपये में आपको blue light फिल्टर के साथ specs मिल जाते हैं। सो ये जो specs हैं ये मेरे को दो चीज़ें पहले क्लियर करता हूँ। Lenskart में जो गोल्ड मेंबरशिप है जो कभी कभी ख़रीदने पे आप बोलते हैं, जनरली ये लोग बहुत ज़्यादा पुश करते हैं, बट उससे फ़ायदा ये होता है कि सिर्फ एक की जगह आप दो specs बनवा सकते हो if you need them. Otherwise same price पे आपको एक specs मिलता है। जो buy वन गेट वन वाला ऑफर है वो साल में आप कुछ बार ले सकते हो, I think 5 बार या 6 बार ले सकते हो। There is a limit to that. However ये जो ऑफर है जब भी आप किसी हाई एंड specs पे लगाते हो तो काइंड ऑफ वर्थ it हो जाता है। हाउएवर सिंगल पीस के लिए I am not going to recommend that. अगर हम बात करें क्वालिटी ऑफ glasses की तो क्वालिटी ऑफ glasses Lenskart पे टोटल 4 तरीके से मिलता है। मिनिमम विद 1500 रुपीज़, उसके बाद 2600 रुपीज़, उसके बाद 3600 रुपीज़। 2600 एंड 3600 वाले जो lenses हैं वो blue light lenses हैं।
एंड 2600 वाले ही lenses लेने बेहतर है, because उसके ऊपर जितने भी कोटिंग्स हैं वो सब बोलते हैं वो लोग, कभी भी आपको समझ में नहीं आएगा, स्मजेस वगैरह वो उतना ही पड़ता है, तो इसलिए 2600 वाला लेंस मेरे हिसाब से लेना चाहिए। तो वो था एविएटर frame वाला। जो ये दूसरा है ये आप देख सकते हैं blue कलर में है and this is a Wayfarer design, rectangular design है। बहुत लोगों को एविएटर नहीं पसंद आता तो उनके लिए ये है। एंड उसमें भी सेम सिस्टम है जहाँ पे आप एक क्लिप ऑन ऐड कर सकते हो एंड ये जो ऐड करने के बाद ही मैग्नेटिक कनेक्टेड है, दोनों मैग्नेट से जुड़े हुए हैं, तो it stays on the glass and हम लोगों को एक बहुत ही अच्छा सन ग्लास का एक्सपीरियंस मिल जाता है विद पावर, जिससे कि बाहर जब जाएं तो उस टाइम पे भी पावर का जो स्कोप है वो हमारे चश्मे के सामने रहता है and we are able to see clearly. So overall 2600 rupees में मेरे को ये दो जो फ्रेम्स हैं वो मिले हैं। इंडिविजुअली ख़रीदने जाएंगे तो ये मिलेंगे हमको 2600 का एक, अगर गोल्ड मेंबरशिप के साथ लेते हैं तो 2600 के दो मिल जाते हैं। हाउएवर गोल्ड मेंबरशिप जो है वो 600 रुपीज़ प्लस टैक्सेस के चार्जेस पे आता है। सो ऑल in ऑल जो भी मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ पिछले कुछ दिनों से, so I am finding it that ये जो पूरा कहानी है, ये जो पूरा frame है, ये जो पूरा लेंस है, it is totally worth it because of a single reason कि एक तो बहुत ही light है, बहुत ही हल्का है, एंड दूसरा it looks good, it doesn't look bad. And जो भी हम लोग लोकल शॉप से अगर specs बनवाने जाते हैं तो कभी कभी उसमें थोड़े से शेडी चीज़ें निकल जाती हैं। हाउएवर Lenskart एयर के ये वाले जो lenses हैं these are pretty decent and कोई भी इशू नहीं होता इनको यूज़ करने में, चाहे फिटिंग की बात करें या यूजेबिलिटी की बात करें। मोर ओवर Lenskart आपको 100 रुपीज़ में एक इंश्योरेंस भी प्रोवाइड करता है इस ग्लास का, जो कि फ्यूचर में अगर आपका लेंस या आपका जो frame है वो टूट जाए तो you can definitely go and pay for something. कुछ 15% के आसपास आपको देना पड़ेगा and you will be able to change the whole thing. So as you can see, जो मेरा blue frame है उसके ऊपर जो glasses हैं वो light या डार्क ग्रीन कलर की हैं। जो एविएटर frame है उसके सामने जो glasses हैं वो हल्के से ग्रे कलर के हैं। And because of these reasons only मैंने ये दोनों specs खरीदे हैं, सो that जो मेरे computer के सामने का जो काम है वो तो होता ही रहे, साथ ही जो हम लोग जब बाहर जाते हैं उस टाइम पे I could just clip on the thing and एक सनग्लास वाली फीलिंग तो मिल ही जाती है। So I hope you guys had fun watching this video and इस तरीके के और वीडियोस देखने के लिए subscribe and hit that notification bell. Now इतने देर तक जितने भी लोग रुके हैं उन लोगों के लिए मैं बता दूं कि मेरी वाइफ की तबीयत अभी ठीक है। वो आईसीयू में थे अराउंड 21 डेज़, उसके बाद वो घर पे अभी ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर पे हैं एंड जिसकी वजह से I can not move anywhere of the house, क्योंकि उनकी लाइफ जो है वो डेंजर में आ सकती है अगर मैं घर से बाहर निकला तो। इसके अलावा जो फ्रेम्स आप अपने सामने देख रहे हैं they are quite decent, बहुत बढ़िया हैं। जो पैकेजिंग है वो काफ़ी अच्छी है, जो डब्बा दिया जाता है lenskart का वो भी अच्छा है, उसके अंदर का कपड़ा भी बहुत अच्छा है। And overall I feel like we can definitely give this a 4.5 star out of 5। 0.5 star मैं इसीलिए काटूंगा, जो एविएटर वाला जो frame है उसकी जो नीचे जब हम उसको क्लिप ऑन लगा देते हैं तो नीचे हल्का सा गैप रखता है जो कभी कभी थोड़ा सा हम लोगों को डिस्ट्रैक्ट कर सकता है। So that's it. Otherwise very decent structure, the very decent material से बना हुआ है and the design looks very classy. So thanks a lot for watching. I hope you guys had fun watching this. I'll drop a link in the description जहाँ पे आप लोग जाके अगर रजिस्टर करते हैं lenskart पे तो you will get some extra amount of cash in your wallet as well, तो lenskart का वॉलेट है उसमें। So thanks a lot for watching. I hope you guys had fun. Take care. Bye bye. See you and see you in the next video. Jai Hind.